दोस्तों, अंतरिक्ष रहस्यों को लेकर वैज्ञानिकों की हमेशा जिज्ञासा बनी रहती है। इस अनंत अंतरिक्ष में क्या क्या है, कहाँ कहाँ जीवन है और क्या क्या रहस्य छुपे हुए हैं। वैज्ञानिकों के साथ साथ आम इंसान की भी इसे लेकर जिज्ञासा लगातार बढ़ती जा रही है कि अंतरिक्ष में आखिर क्या है। अंतरिक्ष के रहस्य को लेकर वैज्ञानिक कई अंतरिक्ष मिशन को भी अंजाम दे चुके हैं, जिसके जरिए वे दूसरे ग्रहों के रहस्यों के बारे में जानकारी हासिल करने की कोशिशों में लगे रहते हैं। इसरो और nasa जैसी कई Space Agency के वैज्ञानिक आए दिन इसे लेकर कई प्रयास करते रहते हैं। इन्हीं प्रयासों में एक नाम है voyager 1 और voyager 2। nasa का voyager 1 अंतरिक्ष में सौरमंडल के पार की यात्रा कर रहा है और वहां से वैज्ञानिकों को संदेश भेजता है। वहीं हाल ही में इस voyager ने कुछ ऐसे अजीबोगरीब मैसेज भेजे हैं। इस आने वाले एरर को देखकर वैज्ञानिक हैरान हैं। ये एरर voyager के एंटीना से जुड़ा हुआ है। वहीं कुछ लोग इसे एलियन का मैसेज मान रहे हैं, लेकिन फिलहाल इसके बारे में वैज्ञानिकों ने कुछ नहीं कहा है। इस वीडियो में हम आपको nasa के इस voyager के बारे में विस्तार से बताएंगे। इसके साथ ही जानेंगे कि कैसे वैज्ञानिक इसके जरिए अंतरिक्ष के रहस्य जानने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ये दिलचस्प वीडियो। दोस्तों, nasa के voyager के संदेश के बारे में जानने से पहले जान लेते हैं कि आखिर ये क्या है। voyager 1 दुनिया में इंसान की बनाई इकलौती वस्तु है जो पृथ्वी से सबसे ज्यादा दूर है। voyager इस समय पृथ्वी से 23 अरब किलोमीटर दूर है। ये दूरी इतनी है कि पृथ्वी और voyager से एक मैसेज आने और उसे वापस voyager को भेजने में 48 घंटे का समय लग जाता है। voyager 1 को 5 सितंबर 1977 में लॉन्च किया गया था। वहीं voyager 2 को 20 अगस्त 1977 में लॉन्च किया गया था। voyager 2 nasa का सबसे लंबा चलने वाला मिशन है। voyager 1 2012 में हमारे सौरमंडल को छोड़ चुका था और interstellar space में पहुंच गया। nasa का voyager 1 पृथ्वी से 14 अरब मील दूर मौजूद है। यहाँ सूरज की रोशनी भी नहीं पहुंच पाती है और हर दिन ये दूरी बढ़ती जा रही है। इस वजह से ये बेहद सीमित संख्या में जानकारी को पृथ्वी पर वापस भेज सकता है। इस स्पेसक्राफ्ट से वैज्ञानिकों को हर सेकंड सिर्फ 160 बाइट्स जानकारी मिलती है। जब इस स्पेसक्राफ्ट को लॉन्च किया गया था तो ये 21 किलोबाइट तक जानकारी भेज सकता था। voyager की जानकारी को पृथ्वी पर मौजूद डीप स्पेस नेटवर्क के जरिए ट्रांसमिट किया जाता है। डीप स्पेस नेटवर्क धरती पर चारों ओर डॉट की तरह फैले हुए हैं। ये nasa का सबसे लंबा अभियान है। इस अभियान ने गुरु और शनि ग्रहों की यात्रा की है। ये यान इन महाकाय ग्रहों के चंद्रमाओं की तस्वीरें भेजने वाला पहला शोध यान है।
voyager 1 मानव निर्मित सबसे दूरी पर स्थित एक गतिशील वस्तु है। यहाँ आपको ये बता दें कि न्यू होराइजन शोध यान को भी अंतरिक्ष में इसके बाद छोड़ा गया था, लेकिन ये voyager 1 की तुलना में कम गति से चल रहा है, इसलिए वो कभी भी voyager 1 को पीछे नहीं छोड़ पाएगा। वैज्ञानिकों के मुताबिक voyager सूर्य से लगभग 14.96 गुना 109 किलोमीटर दूरी पर स्थित था और इस तरह वो heliosphere भाग में पहुंच चुका है। ये टर्मिनेशन शॉक सीमा को पार कर चुका है। ये वो सीमा है जहां सूर्य का गुरुत्व प्रभाव खत्म होना शुरू हो जाता है और अंतरखगोलीय अंतरिक्ष प्रभाव शुरू हो जाता है। अगर voyager 1 heliopause को पार करने के बाद भी कार्यशील रहता है, तब वैज्ञानिकों को पहली बार अंतरखगोलीय माध्यम के सीधे मापे गए आंकड़े और दशा का पता चलेगा। voyager 1 एक हाइपरबोलिक पथ पर जा रहा है। इसने सौरमंडल के गुरुत्व से बाहर जाने योग्य गति प्राप्त कर ली है। voyager 1 अब सौरमंडल में कभी वापस नहीं आएगा। इस स्थिति में pioneer 10, pioneer 11 और voyager 2 हैं। nasa के वैज्ञानिकों के मुताबिक voyager ठीक से काम कर रहा है, उसका एंटीना भी पृथ्वी की ओर है, लेकिन ये अब अपने स्थान को लेकर अलग तरह का मैसेज भेज रहा है जो बाकी डेटा से मैच नहीं खाता है। ये डेटा nasa के लिए जरूरी है। इसी से वे तारों के जरिए पृथ्वी की सही दिशा में उसका एंटीना रख सकेंगे। nasa की jet propulsion laboratory की एक प्रोजेक्ट मैनेजर सुजैन dodd ने कहा कि voyager का इस तरह व्यवहार करना एक रहस्यमयी बात है। voyager का AACS system सही जानकारी नहीं दे रहा है। AACS wire की जगह की जानकारी देने वाला वो कोई अन्य काम करता है। उनमें से एक voyager के एंटीना को पृथ्वी की ओर रखना है। उन्होंने बताया कि AACS अभी काम कर रहा है, लेकिन वो एरर वाले डेटा भेज रहा है जिसे सुधारने की कोशिश की जा रही है। डॉड ने बताया कि अभी तक किसी भी कारण से voyager में कोई समस्या नहीं देखी गई है। एंटीना लगातार सिग्नल भेज रहा है, यानी कि वो सही से काम कर रहा है और पृथ्वी की ओर है। डॉड ने बताया कि इंजीनियर इसका सोल्यूशन सॉफ्टवेयर बदलकर करने की कोशिश में है, लेकिन अगर ये सही नहीं हुआ तो हम इसके प्रति अनुकूल हो जाएंगे। ये पहली बार नहीं है कि voyager में कोई समस्या आई है। 2017 में उसके थ्रस्ट में खराबी आ गई थी, जिसके बाद एक दूसरे थ्रस्ट 37 साल बाद शुरू किया गया था। वैज्ञानिक इस एरर को सॉफ्टवेयर के जरिए ठीक करने में लगे हैं। voyager से एक बार कॉन्टैक्ट में 48 घंटे का समय लग जाता है। वहीं पिछले साल भी nasa के voyager 1 स्पेसक्राफ्ट ने सौरमंडल के बाहर एक अजीब तरह के हम की आवाज को रिकॉर्ड किया था। स्पेसक्राफ्ट में लगे उपकरणों ने space से लगातार आ रही इन आवाजों को समझने का प्रयास किया। इसे लेकर माना जा रहा है कि यह हमारे पड़ोसी आकाशगंगा से परे ब्रह्मांड का शोर है। इस शोर को लेकर कहा गया कि ये इंटरस्टेलर गैस या प्लाज्मा तरंगे हैं जो सितारों के बीच खाली जगह में मौजूद हैं। खगोल विज्ञान में कॉर्नेल डॉक्टरेट छात्र और इस शोर का पता लगाने वाले स्टेला कोच ओकर ने कहा था कि ये आवाज बेहद ही धीमी और नीरस है।
क्योंकि इसकी बैंडविड्थ फ्रिक्वेंसी बहुत कम है। हम इस हम वाली आवाज के बारे में अधिक जानकारी का पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं इस खोज से पता चलता है कि वैज्ञानिकों की जानकारी की तुलना तारों के बीच बहुत कुछ हो रहा है। वैज्ञानिक अभी इस बात को लेकर स्पष्ट नहीं है कि वो कौन सी गतिविधि है जिसकी वजह से ये शोर हो रहा है, लेकिन उन्हें लगता है कि ये थर्मल वाले प्लाज्मा के कंपन की वजह से हो रहा है। शोधकर्ताओं को उम्मीद है कि voyager के जरिए सौरमंडल की सीमा पर चीजों को समझने की कोशिश कर सकते हैं। उन्हें ये भी समझने की उम्मीद है कि अंतरिक्ष का बाहरी वातावरण कैसे सौरमंडल की सीमाओं को व्यापक करता है। voyager 1 स्पेसक्राफ्ट जब सौरमंडल से परे इलाके में पहुंचा तो इसने गैस में होने वाली बड़ी गड़बड़ी का पता लगाया जो बाहरी अंतरिक्ष में हो रही है। इसके लिए हमारा सूरज जिम्मेदार है और इस जानकारी को धरती पर भेजा जाएगा। लेकिन इस दौरान हम जैसी आवाज का भी पता लगाया है। जॉर्ज फील्डस्टीन खगोल विज्ञान के प्रोफेसर के वरिष्ठ लेखक जेम्स कोट्स ने बताया कि बाहरी अंतरिक्ष एक बेहद ही शांत और धीमी होने वाली बरसात की तरह है। सौर प्रकोपों के मामलों में ये बिल्कुल बिजली की गड़गड़ाहट की तरह होता है। वहीं साल 2007 में भी voyager 1 ने अंतरिक्ष में अजीबोगरीब आवाजों को रिकॉर्ड किया था, लेकिन इन आवाजों की लंबाई महज कुछ सेकंड ही थी। वैज्ञानिकों का मानना था कि आवाज ब्लैक होल या सुपरनोवा स्टार में विस्फोट की वजह से हो सकती है। दोस्तों, यहाँ आपको बता दें कि विज्ञान में अंतरिक्ष में आने वाली इन आवाजों को फास्ट रेडियो बर्स्ट कहा जाता है। इसके साथ ही कुछ वैज्ञानिकों का मानना था कि आवाजें एलियंस के द्वारा उनके स्पेसक्राफ्ट को चार्ज करने के दौरान उत्पन्न हो सकती हैं। ऐसे में उस ऊर्जा का कुछ हिस्सा इस voyager से टकरा गया होगा। फिलहाल इन आवाजों का सही कारण क्या है, इसका पता नहीं चल पाया है। जहां कुछ वैज्ञानिक इन आवाजों के पीछे एलियंस को कारण मानते हैं, लेकिन एलियंस को लेकर भी वैज्ञानिक नजरिए से संशय ही बना हुआ है। वहीं nasa का voyager 2 एकमात्र अंतरिक्ष यान है जो सभी चार गैस विशाल ग्रहों बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून की यात्रा कर चुका है। voyager 1 की तरह ही voyager 2 अंतरिक्ष में आने वाली आवाजों को रिकॉर्ड कर भेज रहा है। दोस्तों, अंतरिक्ष में आए दिन नई नई घटनाएं होती रहती हैं, जिसके कारण ये आवाजें उत्पन्न होती रहती हैं। फिलहाल वैज्ञानिक इस खोज में लगातार लगे हुए हैं कि इन आवाजों के पीछे का रहस्य क्या है।